तो हरियाणा कैबिनेट की बेहद अहम ये बैठक, जहाँ सचिवालय में बैठक होने वाली। इस बीच हमारे साथ हमारी संवाददाता ईशा ठाकुर जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ चंडीगढ़ सीधा उनका रुख करेंगे। ईशा, आज बेहद अहम ये बैठक हरियाणा कैबिनेट की, क्या कुछ इसका फोकस रहने वाला बताया जा रहा है? कई अहम प्रस्ताव यहाँ पेश किए जाएंगे जिसमें मोहर भी आज लग सकती है। क्या कुछ आगे जानकारी ईशा?
देखिए, थोड़ी ही देर में करीब 11 बजे हरियाणा सचिवालय में ये बैठक मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी की अध्यक्षता में शुरू हो जाएगी और बैठक में कई अहम प्रस्ताव लाए जा सकते हैं।
हम्म।
लेकिन यहाँ पर जिस तरीके से बैठक आज कैबिनेट की रहेगी और कुछ ऐसे एजेंडा भी हैं जिसे तुरंत टेबल किया जाएगा और उस दौरान ही उस पर चर्चा की जाएगी। लेकिन बीते कुछ दिन पहले जिस तरीके से मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ये घोषणा की गई थी कि अब सरकारी नौकरियों में दस फीसदी जो आरक्षण है अग्निवीरों को दिया जाएगा, इसकी घोषणा मुख्यमंत्री पहले ही बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कर चुके हैं।
हम्म। हम्म।
इसको आज मंत्रिमंडल इस प्रस्ताव को मंजूरी दे सकता है क्योंकि घोषणा पहले ही हो चुकी है, लेकिन मंत्रिमंडल की मंजूरी लेना जरूरी है।
हम्म।
तो ऐसे में आज माना जा रहा है कि जो घोषणा अग्निवीरों को लेकर की गई है कि दस फीसदी आरक्षण सरकारी नौकरियों में दिया जाएगा, इसके अलावा अगर आम लाइसेंस जो अग्निवीर लेना चाहते हैं वो उन्हें मिल सकता है।
हम्म। हम्म।
पाँच साल पाँच लाख का जो भी अगर लोन है वो कोई नौकरी जो अपना कामकाज है वो शुरू करना चाहते हैं, अपना स्टार्टअप, उसको उस पर भी बिना ब्याज के लोन सरकार देगी।
हम्म।
कई अहम निर्णय हैं जो अग्निवीरों को लेकर सरकार ने लिए हैं, उसको अमली जामा पहनाने का काम आज किया जा सकता है।
हम्म।
आज मंत्रिमंडल की मंजूरी मिल सकती है। साथ ही साथ देखिए, जिस तरीके से जो चुनाव हैं वो अक्टूबर के आखिर में हरियाणा में हो सकते हैं और सितंबर के मध्य के बाद कभी भी पंद्रह सितंबर के बाद आचार संहिता हरियाणा में लागू हो सकती है।
हम्म।
उससे पहले एक मानसून सत्र बुलाना जरूरी है। तो ऐसे में ये भी कयास लगाए जा रहे हैं कि आज मानसून सत्र की तारीख को लेकर भी हो सकता है कैबिनेट ऐलान कर दे और उस, उसकी तारीख पर भी मोहर लग जाए। अगर मोहर लगती है तो ये संभावना जताई जा रही है कि अगस्त के आखिर सप्ताह में ही हरियाणा का मानसून सत्र होगा। केंद्र का के मानसून सत्र की अगर बात करें, जो बजट सत्र चल रहा है वो बारह अगस्त तक चलने वाला है।
हम्म।
तो ऐसे में जो तारीख भी है वो अगस्त के आखिर की ही मुकर्रर हो सकती है। अगस्त के आखिर में ही ये कयास लगाए जा रहे हैं कि हरियाणा का मानसून जो कि आखिरी विधानसभा सत्र भी होने वाला है वो रहेगा।
हम्म।
लेकिन उससे पहले कैबिनेट की आज जो बैठक है उसमें तारीख के ऐलान के साथ साथ देखिए ग्रुप सी और डी के जो कर्मचारी हैं काफी लंबे समय से इंतजार कर रहे हैं कि जो कच्चे कर्मचारी हैं हो सकता है उन्हें पक्के करने की पॉलिसी सरकार लेकर आए।
हम्म।
पिछले कैबिनेट की बैठक में भी इस तरीके के कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन उस वक्त उसे टेबल नहीं किया गया था और आज माना जा रहा है कि हो सकता है कि कच्चे कर्मचारियों को लेकर जो एजेंडा है वो टेबल किया जाए और उस पर चर्चा की जाए कि किस तरीके की पॉलिसी बनाई जाए।
हम्म। हम्म।
अगर कच्चे कर्मचारियों को लेकर कोई एजेंडा लाया जा सकता है तो उसमें ये जरूर जो एजेंडा है उसमें रखा जाएगा कि पाँच, आठ और दस साल जिन कर्मचारियों को हो चुके हैं उन्हें सरकार कहीं ना कहीं सी और डी के जो कर्मचारी हैं उन्हें यहाँ पर राहत देने की कोशिश करेगी और उन्हें पक्के करने की घोषणा भी कर सकती है।
हम्म। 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 ठीक है। हम्म।
कयास देखिए निशु इसलिए भी लगाए जा रहे हैं क्योंकि अब चुनाव की तारीखों का ऐलान होने के लिए मात्र एक महीने का वक्त रह चुका है और ऐसे में आचार संहिता से पहले कई अहम घोषणा यहाँ पर हरियाणा की जो नायब सैनी सरकार है वो जरूर करेगी ताकि इसका जो लाभ है विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को हो सके।
हम्म। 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 बिल्कुल।
तो नजरें टिकी हैं आज की कैबिनेट की बैठक में। जी
बिल्कुल, बताया जा रहा है कई प्रस्ताव आज के दिन पेश होने वाले हैं। ईशा, अगर बात की जाए करंट सिचुएशन की, तो करंट में किस सिचुएशन में है बीजेपी हरियाणा में, और क्या कुछ वो फैसले, बड़े फैसले होने वाले हैं जो कि सीधा चुनाव पर असर डालेंगे?
देखिए, बीजेपी भी भली भांति जाती है कि सत्ता विरोधी जो लहर है वो बीजेपी के खिलाफ शुरू हो चुकी है। कई निर्दलीय जिनके सहारे सरकार बनाई थी बीजेपी ने, वो भी नाराज हो चुके हैं, वो कांग्रेस के पाले में जा चुके हैं।
हम्म।
जेजेपी के साथ जिस तरीके से हाथ मिलाया था, पूर्ण बहुमत नहीं मिला था भारतीय जनता पार्टी को। नब्बे विधानसभा सीटें हैं हरियाणा की, सत्तर पार का नारा दिया गया था, चालीस में सिमट गई थी बीजेपी। जेजेपी का सहारा लिया, अब जेजेपी को भी किनारा कर लिया है ताकि जो सत्ता विरोधी लहर के तहत जो सीटें हैं वो ज्यादा से ज्यादा वो खींचा जा सके। और ऐसे में बीते कल ही देखिए चुनावी बिगुल यहाँ पर बज चुका है और चुनावी जो रैली है, पहली रैली कुरुक्षेत्र में की गई और मुख्यमंत्री की तरफ से किसानों को लेकर तमाम घोषणाएं की गई। अभी तक हरियाणा भले ही पूरे देश की बात करें, पहला ऐसा राज्य है जहां पर सबसे ज्यादा जो फसलें हैं जो एमएसपी में खरीदी जाती हैं, चौदह फसलें फिलहाल सरकार खरीद रही थी एमएसपी पर, लेकिन बीते कल ही मुख्यमंत्री ने घोषणा की है कि केंद्र सरकार जिस तरीके से 24 एमएस फसलों की एमएसपी तय करती है, तो ऐसे में 24 की 24 जो फसलें हैं हरियाणा में न्यूनतम समर्थन मूल्य में खरीदी जाएगी। इसके अलावा 133 करोड़ 55 लाख जो कर्ज है उसकी भी माफ की घोषणा यहां पर कर दी गई है। 2023 में हमने देखा था कि उत्तर भारत में किस तरीके की बाढ़ की स्थिति बनी थी, खासकर पंजाब और हिमाचल के साथ साथ हरियाणा में।
हम्म।
तो ऐसे में जो कई ऐसे जिले हैं, नूंह, फतेहाबाद, सिरसा की बात करें, जहां के किसानों की फसल खराब हुई थी, उनकी भी जो बकाये बकाये राशि है उसे भी एक हफ्ते के भीतर देने का ऐलान कर दिया गया है।
हम्म।
किसानों का एक बहुत बड़ा तबका यहाँ पर नाराज चल रहा है, उन्हें इस घोषणा के जरिए मनाने की कोशिश की जा रही है।
हम्म।
युवा जो लगातार यहाँ पर नाराजगी जाहिर कर रहे हैं अग्निवीर को लेकर, कांग्रेस इस मुद्दे को भुना रही है और कह रही है कि देश में बेरोजगारी में नंबर वन हरियाणा राज्य है, तो ऐसे में युवाओं को लेकर भी कई तरीके की घोषणाएं और आज कैबिनेट की बैठक में भी घोषणाएं कर रहे हैं, लेकिन इसका कितना फायदा होता है चुनाव में ये तो नतीजों में पता चल पाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ये जरूर कहा जा सकता है कि 2024 की विधानसभा चुनाव की जो राह है भारतीय जनता पार्टी की, वो इतनी आसान नहीं है जो 2014 में देखने को मिली थी। मोदी लहर के चलते 2019 में भी बीजेपी ने जरूर जो बड़ा आंकड़ा है यहाँ पर मिले मिला था और 2014 में पहली बार हरियाणा में सत्ता में काबिज हुई थी।
हम्म।
उस तरीके की राह नहीं है, राह बहुत ही मुश्किल है।
हम्म।
उस मुश्किल राह को किस तरीके से आसान बनाना है उसी की राह यहाँ पर ढूंढी जा रही है कि ज्यादा से ज्यादा घोषणाएं की जाए ताकि लोगों को विश्वास दिलाया जाए कि अगर तीसरी बार सत्ता में आते हैं तो ये सभी जो चुनावी घोषणाएं हैं उसे पूरा किया जाएगा। जी
बिल्कुल ईशा, आज बेहद अहम ये बैठक होने वाली, जैसे कि आपने बताया 11 बजे बैठक शुरू होगी। तमाम वर्गों को साधने का, चाहे अग्निवीर की बात हो, कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने की बात हो, ये तमाम जो मुद्दे हैं इन पर बात की जाएगी, प्रस्ताव जो पेश किया जाएगा उस पर मोहर भी लग सकती है। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया ईशा हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी हमारे साथ साझा करने के लिए।